Hello students, welcome to Nains chemistry channel. आज हम करेंगे thermodynamics का नेक्स्ट लेक्चर, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं स्टेट वेरिएबल्स, स्टेट फंक्शन क्या होता है, थर्मोडायनेमिक प्रोसेसेस, थर्मोडायनेमिक equilibrium. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्टेट वेरिएबल से। स्टेट वेरिएबल्स क्या होते हैं? स्टेट वेरिएबल्स हमारे सिस्टम की कंडीशन को डिफाइन करते हैं कि हमारा सिस्टम किस कंडीशन में है, या बोल सकते हैं हमारा सिस्टम किस स्टेट में है। मतलब मान लो ये हमारा सिस्टम है, अब इसकी स्टेट क्या है हम कैसे डिफाइन करेंगे? ऐसे डिफाइन करेंगे कि इसका प्रेशर मान लो हमारा 1 atm है, ठीक है, इसका टेम्परेचर मान लो हमारा 40 डिग्री सेल्सियस है, इसका वॉल्यूम हमारा 100 ml है। ये सब क्या कर रहे हैं? ये सब सिस्टम की स्टेट को डिफाइन कर रहे हैं कि हमारा सिस्टम किस स्टेट में है, कि वो उस टेम्परेचर पे है, उसका प्रेशर इतना है, उसका वॉल्यूम इतना है, ठीक है। जो हमारे वेरिएबल्स हैं जो हमारे सिस्टम की स्टेट को डिफाइन करते हैं उसको हम स्टेट वेरिएबल्स बोलते हैं। समझ में आ गया? स्टेट वेरिएबल्स क्या है? स्टेट वेरिएबल्स हमारे किसी भी सिस्टम की स्टेट को डिफाइन करते हैं कि वो किस स्टेट में है, किस कंडीशन में है। अगर हमें सिस्टम की स्टेट को चेंज करना है, मान लो मैंने बोला इस सिस्टम की हमने स्टेट को चेंज करना है, तो हम क्या करेंगे? हमें इस सिस्टम की स्टेट को चेंज करना है तो हम इन वेरिएबल्स को चेंज करेंगे, तभी तो हमारे सिस्टम की स्टेट चेंज होगी ना। हम प्रेशर को 1 atm से ज़्यादा कर देंगे या कम कर देंगे, ठीक है। ऐसे ही टेम्परेचर भी हम चेंज कर देंगे और वॉल्यूम भी हम चेंज कर देंगे, तो हमारे सिस्टम की स्टेट चेंज हो जाएगी। समझ रहे हो? मतलब सिस्टम की कंडीशन को, स्टेट को जो भी डिफाइन करे उसको हम स्टेट वेरिएबल्स बोलते हैं। और अगर हमने सिस्टम की स्टेट को चेंज करना हो तो हम कैसे करेंगे? इन स्टेट वेरिएबल्स को चेंज करके सिस्टम की स्टेट चेंज कर देंगे। समझ में आ गई? सेकेंड बात, ये जो हमारे सारे स्टेट वेरिएबल्स हैं ये स्टेट फंक्शंस होते हैं, ठीक है। जितने भी हमारे स्टेट वेरिएबल्स हैं, सबसे पहले बात करते हैं हमारे स्टेट वेरिएबल्स है कौन कौन से। हमारे 8 स्टेट वेरिएबल है। सबसे पहले temperature, pressure, volume, number of moles, ये लिख लो कि हमारे स्टेट वेरिएबल्स है कौन कौन से हैं। नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है, एंट्रोपी जिसको हम एस से डिनोट करते हैं, इंथैल्पी जिसको हम एच से डिनोट करते हैं। कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6। Gibbs free energy, Gibbs free energy ये हो गए 7, और एक होती है हमारी इंटरनल एनर्जी 8।
इंटरनल एनर्जी जिसको डिनोट करते हैं ई से या यू से, ठीक है। कुछ बुक में ई से डिनोट किया होता है, कुछ बुक में यू से डिनोट किया होता है। अब इन statevariables को वैसे हम हर एक को डिटेल में पढ़ेंगे भी, एंट्रोपी क्या होती है, एंथैल्पी क्या होती है, गिब्स फ्री एनर्जी क्या होती है। फिलहाल आप ये समझो कि ये सारे के सारे क्या हैं, statevariables हैं, और ये जो सारे के सारे हमारे statevariables हैं ये स्टेट फंक्शंस होते हैं। इसका मतलब क्या है, स्टेट फंक्शन का मतलब क्या बोला, हमारे सारे के सारे statevariables क्या हैं, स्टेट फंक्शंस हैं। इसका मतलब क्या है कि इन सभी statevariables की वैल्यू का जो चेंज है वो डिपेंड करता है सिर्फ इनिशियल और फाइनल कंडीशन पे। मतलब इनकी वैल्यू में जो भी चेंज आएगा, चेंज इन वैल्यू, वो सिर्फ डिपेंड करेगा किस पे, depend on initial and final condition, initial and final condition, या बोल सकते हो state, initial and final state पे डिपेंड करेगा। अब इसका मतलब क्या है, मान लो हमारे पास एक सिस्टम है ए, एक सिस्टम है हमारे पास बी, ठीक है। इसकी इंटरनल एनर्जी हमने मान ली UA और इसकी इंटरनल एनर्जी हमने मान ली UB। अब हमारा जब स्टेट चेंज हुई, हमारे सिस्टम की जब स्टेट यहाँ पे चेंज हुई, तब हमारी इंटरनल एनर्जी भी चेंज हुई। हमारी इंटरनल एनर्जी में कितना चेंज आया है या हमारी इंटरनल एनर्जी में कितना डिफरेंस आया है वो डिपेंड करेगा सिर्फ, मैंने बोला, इनिशियल और फाइनल स्टेट पे। और हम डिफरेंस हमेशा कैसे निकालते हैं, हमारी इंटरनल एनर्जी में कितना डिफरेंस आया है वो हम हमेशा कैसे निकालते हैं, final minus initial. Final state हमारी कौन सी है, ये वाली, ठीक है, ये इसमें चेंज हुआ ना, हमारा सिस्टम ए से बी में चेंज हुआ तो हमारी इंटरनल एनर्जी भी चेंज हुई। हमारी फाइनल स्टेट कौन सी थी इंटरनल एनर्जी की, UB, और इनिशियल स्टेट कौन सी है, UA। तो ये आ जाएगा हमारा चेंज इन इंटरनल एनर्जी। मतलब हमारा जो चेंज आया है, डेल्टा क्या शो कर रहा है, चेंज। हमारे इंटरनल एनर्जी में जो चेंज आया है उसको हम कैसे निकालेंगे, फाइनल में से इनिशियल को माइनस करके। और इनमें जो चेंज है वो सिर्फ और सिर्फ इनिशियल और फाइनल स्टेट पे ही डिपेंड करता है। इसका कहने का मतलब क्या है, इसका मैं आपको एक और एग्जांपल दूं। जैसे कि हमने मान लो ये ग्राफ है प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में, ठीक है। मैंने बोला सिर्फ और सिर्फ इनिशियल और फाइनल कंडीशन पे ही डिपेंड करेगा। वो कैसे करेगा, देखो यहाँ पे मान लो ये था हमारा एक पाथ 1, यहाँ से हमारा स्टार्ट हुआ और ये फिर गया यहाँ तक, ये पाथ 2।
अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारे प्रेशर में कितना चेंज आया, चेंज इन प्रेशर, वो आप कैसे निकालोगे? ऑब्वियसली अगर हमारा प्रेशर भी क्या है, हमारा स्टेट वेरिएबल है। स्टेट वेरिएबल सारे स्टेट फंक्शंस होते हैं। स्टेट फंक्शन हमारे सिर्फ इनिशियल और फाइनल स्टेट पे ही डिपेंड करते हैं, तो फाइनल माइनस इनिशियल चेंज पता कर लेंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं पूछूं पाथ 1 के लिए, ये हमारा पाथ 1 है, ये हमारा पाथ 2 है, ठीक है। पाथ 1 के लिए हमारे चेंज इन प्रेशर की वैल्यू क्या है और पाथ 2 के लिए हमारे चेंज इन प्रेशर की वैल्यू क्या है, तो वो दोनों वैल्यू सेम होंगी, वो नहीं ना चेंज हो सकती, क्योंकि ये पाथ फंक्शन नहीं है, ये सिर्फ स्टेट फंक्शन है। उसको नहीं फर्क पड़ता कि हमारा जो चेंज हुआ है वो किस पाथ पे हुआ है, 1 से हुआ है या 2 से हुआ है, दोनों में वैल्यू सेम आएगी। पाथ 1 के लिए भी हमारे चेंज इन प्रेशर की वैल्यू उतनी ही आएगी जितनी पाथ 2 के लिए आएगी, ठीक है, क्योंकि हमें क्या देखना है, सिर्फ इनिशियल एंड फाइनल कंडीशन, या बोल सकते हो इनिशियल एंड फाइनल स्टेट ही देखनी है, जो कि दोनों में सेम है। पाथ से हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, समझ गए। स्टेट वेरिएबल सारे के सारे स्टेट फंक्शंस होते हैं, स्टेट फंक्शंस को पाथ से कोई लेना देना नहीं है, उसको सिर्फ इनिशियल और फाइनल स्टेट से ही लेना देना है, ठीक है। अगर मैं आपको पाथ 1 एंड 2 के लिए चेंज इन वॉल्यूम पूछती तो आप क्या बोलते, change in volume, obviously volume, तो वॉल्यूम जो फाइनल कंडीशन में था, फाइनल स्टेट पे था, और वॉल्यूम जो इनिशियल स्टेट पे था, ठीक है, ऐसे निकालोगे उसका, वो पाथ 1 के लिए भी उतना ही आएगा, पाथ 2 के लिए भी उतना ही आएगा, क्योंकि उसको पाथ से कोई लेना देना नहीं है। इनिशियल और फाइनल स्टेट अगर सेम है तो हमारी वैल्यू सेम आएगी, ठीक है, ये बात समझ गए। अब जहाँ भी ये बात आ जाएगी कि ये हमारा स्टेट फंक्शन है, तो हमेशा समझ जाना कि उसको पाथ से कोई लेना देना नहीं होगा, सिर्फ आपने उसकी इनिशियल और फाइनल स्टेट ही देखनी है। उसका चेंज आप कैसे निकालोगे, फाइनल माइनस इनिशियल करके, ठीक है। अगर मैं बोलूँ वो पाथ फंक्शन है, जैसे कि हमारे पाथ फंक्शन 2 है यहाँ पे जो हमने पढ़ने हैं, हीट और वर्क, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। हीट और वर्क क्या है, हमारे पाथ फंक्शंस हैं। अगर मैं आपको पूछती यहाँ पे वर्क डन निकालो, चेंज इन वर्क डन, तो पाथ 1 के लिए अलग होता, पाथ 2 के लिए अलग होता। चेंज इन हीट निकालने के लिए बोलती आपको मैं, ठीक है, change in heat and change in work done, ये पाथ फंक्शंस है, वो सेम नहीं आएंगे दोनों पाथ के लिए, वो दोनों पाथ के लिए डिफरेंट डिफरेंट आएंगे, समझ गए। Path function and state function आपको समझ में आ। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा thermodynamic equilibrium. Thermodynamic equilibrium, हमारा सिस्टम हम कब बोलते हैं कि वो थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है? जब हमारे सिस्टम की स्टेट चेंज ना हो रही हो, मतलब उसका जो प्रेशर है वो सेम रह रहा हो, ठीक है, उसका टेम्परेचर सेम हो, उसका वॉल्यूम सेम हो। जब ये सारे वेरिएबल्स हमारे, ये सारे स्टेट वेरिएबल जब हमारे किसी भी सिस्टम के लिए चेंज नहीं होते with respect to time, time के विद रिस्पेक्ट टू टाइम हमारे ये जो स्टेट वेरिएबल्स हैं किसी भी सिस्टम के जब चेंज नहीं होते उसको हम थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम बोल देते हैं। हम बोलते हैं कि वो सिस्टम थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल हमारा कंटेनर है उसमें जो प्रेशर, टेम्परेचर एंड वॉल्यूम है हमारी गैस का, हमने मान लो यहाँ पे 1 मोल गैस भरी हुई है, वहाँ पे प्रेशर, टेम्परेचर एंड वॉल्यूम जो है गैस का वो सेम है, ठीक है, क्योंकि हमने बाउंड्री ऐसी लगाई हुई है, एडियाबैटिक बाउंड्री लगाई हुई है कि हमारा एडियाबैटिक, ठीक है, और हमने यहाँ पे पिस्टन भी ऐसी लगाई हो, मान लो यहाँ पे हमने पिस्टन लगाई हुई है वो स्टेशनरी है, ठीक है, वो उसको हम मूव नहीं कर सकते या वो खुद भी मूव नहीं हो सकती, हमने ऐसी पिस्टन लगाई हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा प्रेशर, टेम्परेचर एंड वॉल्यूम सब सेम रहेगा, वो एक्सचेंज भी नहीं हो सकता हमारे सराउंडिंग से क्योंकि हमने एडियाबैटिक बाउंड्री लगाई हुई है, हमारा टेम्परेचर एक्सचेंज नहीं हो सकता, प्रेशर भी नहीं हो सकता क्योंकि ये मूवेबल नहीं है। ये सब चीज़ें मैं ऑलरेडी आपको समझा चुकी हूँ पहले वाले लेक्चर्स में, ठीक है। और हमारा वॉल्यूम भी चेंज नहीं हो सकता क्योंकि हमारा क्लोज वेसल है, ठीक है। तो जब भी हमारे सिस्टम में उसके स्टेट वेरिएबल्स चेंज ना हो रहे हों, या दूसरे टाइप से आप इसको ऐसे बोल सकते हो, उसकी मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज चेंज ना हो रही हों, हमने मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज पढ़ लिया है ना अभी, ठीक है, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो पढ़ लेना। मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज ही है ये सारी हमारी, प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम, ठीक है, ये चेंज ना हो रही,
टाइम चेंज होने से ये प्रॉपर्टीज़ चेंज ना हो।
सिस्टम जो है वो थर्मोडायनेमिक equilibrium में होता है, ठीक है, समझ आ गई बात। ऐसे सिस्टम को ना हम आइसोलेटेड सिस्टम भी बोलते थे, ठीक है, अगर आपको याद हो आइसोलेटेड सिस्टम यही तो होता था, एडियाबैटिक बाउंड्री होती थी, स्टेशनरी हमारी पिस्टन होती थी, ठीक है, मतलब हमारी जो ये जो वॉल होती थी, बाउंड्री होती थी, वो हमारी स्टेशनरी होती थी। अगर आपको याद हो पिछले लेक्चर्स तो उसमें मैंने आपको समझाया हुआ है, ठीक है, ये समझ आ गया। नेक्स्ट है हमारे थर्मोडायनेमिक equilibrium की 3 टाइप्स हैं। एक तो हम थर्मोडायनेमिक equilibrium को ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, या हमारा थर्मोडायनेमिक equilibrium कोई भी सिस्टम इन 3 टाइप्स को अगर साइमल्टेनियसली अटेन कर ले तब भी उस सिस्टम को हम बोलेंगे कि ये थर्मोडायनेमिक equilibrium में है। अभी ये जो मैं 3 टाइप्स आपको पढ़ाने वाली हूँ, ये तीनों की तीनों अगर साइमल्टेनियसली अटेन कर ले कोई सिस्टम तब भी हम उसको बोलेंगे कि वो थर्मोडायनेमिक equilibrium में है। तो सबसे पहले हमारी टाइप क्या है, थर्मल इक्विलिब्रियम। थर्मल इक्विलिब्रियम क्या होता है? जहां पे हीट फ्लो ना हो, नो हीट फ्लो, हमारे सिस्टम में हीट फ्लो ना हो। यहाँ पे सिस्टम में हमारे हीट फ्लो कहाँ हो रही है, देखो हमने ये जो बाउंड्री लगाई है वो एडियाबैटिक है, यहाँ से हीट अंदर और बाहर नहीं जा सकती, ठीक है। तो हमारे सिस्टम में जो हीट है वो कांस्टेंट रहेगी, हीट फ्लो नहीं होगा, तो ऑब्वियसली हमारा थर्मल इक्विलिब्रियम अचीव हो जाएगा, ठीक है। सेकेंड, थर्मल इक्विलिब्रियम समझ में आ गया अगर हमारे सिस्टम में हीट फ्लो ना हो रही हो, ठीक है। सेकेंड है हमारा मैकेनिकल Equilibrium. Mechanical equilibrium क्या होता है? अगर हमारे सिस्टम में कोई भी मैकेनिकल वर्क ना हो रहा हो, ठीक है। अगर आपको याद हो हमने पढ़ा था क्लोज्ड सिस्टम। क्लोज सिस्टम में हमने ये जो पिस्टन लगाई थी ये मूवेबल लगाई थी, और मैंने आपको बताया था कि कैसे सिस्टम हमारा सराउंडिंग पे वर्क कर रहा है, मतलब सिस्टम हमारा कोई मैकेनिकल वर्क कर रहा है, ठीक है। अगर हम मूवेबल लगाते तो। अगर किसी ने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उनको देख लीजिए, ये मैं लिंक आपको आई बटन पे दे दूंगी, तभी आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है। अब यहाँ पे हमारी जो पिस्टन है वो मूवेबल है ही नहीं, तो वर्क डन कैसे करेगा ये उसके ऊपर, ठीक है। वर्क डन भी नहीं हो सकता, मतलब कोई भी मैकेनिकल वर्क हमारा, जब हमारा सिस्टम कोई भी मैकेनिकल वर्क ना कर रहा हो तब भी हमारा क्या होता है, वो सिस्टम मैकेनिकल equilibrium में होता है। मतलब यहाँ पे कोई भी मैकेनिकल वर्क ना हो रहा हो, ठीक है, समझ के। थर्ड है हमारा chemical equilibrium. Chemical equilibrium. अब chemical equilibrium क्या है? Chemical equilibrium chemical reactions में देखते हैं हम, हमारे सिस्टम में कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, ठीक है। जैसे मान लो ये हमारे सिस्टम में कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, उससे A plus B से हमारा C plus D बन रहा है, ठीक है। अब इसकी कॉम्पोजिशन में चेंज ना हो, मतलब हमारे concentration of reactant is equal to concentration of product, या बोल सकते हैं इनकी रेशो वेरी ना करे। सभी टाइप से समझा दिया। मतलब chemical equilibrium क्या है, जब हमारे सिस्टम की कॉम्पोजिशन चेंज ना हो, या हम ऐसे समझ सकते हैं concentration of reactant and product हमारी सेम हो, या उनकी जो रेशो है रिएक्टेंट की और प्रोडक्ट की जो रेशो है वो सेम हो, मतलब वो वेरी ना करे। ए बी हमारे सी डी को बना रहे हैं, उतना ही हमारा सी डी हमारा ए बी को बना रहा है, ठीक है। उसकी रेशो में कोई फर्क नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये ज़्यादा बना रहा है, ये कंबाइन करके सी डी ज़्यादा बना रहा है और ये कंबाइन करके ए बी कम बना रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों की जो रेशो है वो सेम है, इनकी जो पूरे रिएक्शन में जो कॉम्पोजिशन है वो सेम है। समझ रहे हो मेरी बात? Chemical equilibrium chemical reactions में देखते हैं। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि कॉन्सेंट्रेशन दोनों की रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट की सेम होनी चाहिए, या दोनों की रेशो वेरी नहीं करनी चाहिए, दोनों की रेशो भी सेम होनी चाहिए, जितना ये उतना ये, ठीक है। इक्विलिब्रियम है ना, यहाँ पे जितना ये इसको बना रहा है उतना ये इसको बना रहा है, ठीक है। तो ये थे हमारे थ्री थर्मोडायनेमिक equilibrium. सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, थर्मोडायनेमिक equilibrium क्या होता है, जब हमारे सिस्टम की स्टेट चेंज ना हो रही हो। फिर हमने पढ़ा फर्स्ट हमारा टाइप थर्मल equilibrium, जिसमें हीट फ्लो ना हो रहा हो सिस्टम में, अंदर से बाहर हमारा हीट फ्लो ना हो रहा हो, हमारी हीट सेम रह रही हो हमारे पूरे सिस्टम में।
नेक्स्ट है हमारा मैकेनिकल equilibrium. क्या होता है? अगर हमारा सिस्टम कोई मैकेनिकल वर्क ना करे उसको हम मैकेनिकल equilibrium बोलते हैं। ऐसे ही हमारा chemical equilibrium हम केमिकल रिएक्शंस में देखते हैं, जब हमारे प्रोडक्ट एंड रिएक्टेंट की जो कॉन्सेंट्रेशन होती है वो सेम होती है, उनकी रेशो वेरी नहीं करती। जितना हमारा रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है उतना ही प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बन रहा हो, उसको हम chemical equilibrium बोलते हैं। बोलते हैं कि वो सिस्टम हमारा chemical equilibrium में। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा thermodynamicprocesses. Thermodynamicprocesses क्या होते हैं, इनके टाइप्स क्या हैं? सबसे पहले होता है हमारा isothermal process. Isothermal process जैसे नेम से ही देखो, सेम, आइसो का मतलब सेम, थर्मल का मतलब क्या होता है? टेम्परेचर। अगर हमारा कोई प्रोसेस कांस्टेंट टेम्परेचर पे हो रहा है तो उस प्रोसेस को हम isothermal process बोलते हैं। इसको हम अचीव कैसे कर सकते हैं? अगर हम कोई ऐसा कंटेनर लें जिसकी बाउंड्री हम डायथर्मिक बना दें, मतलब कंडक्टिंग बना दें जिसमें से हीट फ्लो हो सकती हो। हमारे सिस्टम में अगर टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो वहाँ से हीट हमारी सराउंडिंग में चली जाएगी, हमारा टेम्परेचर मेंटेन रहेगा। अगर हमारा बाहर इंक्रीज होगा तो यहाँ आ जाएगी, हमारा टेम्परेचर हमेशा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। ऐसे प्रोसेस जहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट हो उस प्रोसेसेस को हम isothermal process बोलते हैं और उसको हम ऐसे अचीव कर सकते हैं अगर हमारे सिस्टम में जो बाउंड्री है वो कंडक्टिंग है, ठीक है। सेकेंड है हमारा isobaric process. Isobaric process क्या होता है? आइसो मतलब सेम, बार किसका यूनिट है? प्रेशर का, इसका मतलब कांस्टेंट प्रेशर। ऐसे प्रोसेसेस जहां पे हमारा प्रेशर कांस्टेंट रहे, ठीक है, उन प्रोसेसेस को हम isobaric processes बोलेंगे। कैसे, अब ये कैसे अचीव कर सकते हैं हम? देखो, अब कोई प्रोसेस कर रहे हैं, इसको मान लो इसको हम हीट कर रहे हैं, ठीक है। अब ये जो रिएक्शन जो हो रही है हमारी, यहाँ पे हम कोई भी रिएक्शन कर रहे हैं, ये जो हो रही है हमारी, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर की प्रेजेंस में हो रही है, ठीक है। यहाँ पे हमने इसको ओपन रखा है तो हमारा जो एटमॉस्फेयर का प्रेशर होता है वो तो सेम ही रहता है, ठीक है, वो तो कभी चेंज होता ही नहीं है। तो इसका मतलब हमारी रिएक्शन कांस्टेंट प्रेशर पे हो रही है। और ज़्यादातर जो हमारी लैब में रिएक्शंस होती हैं, हमेशा याद रखना, जो लैब में मैक्सिमम जो रिएक्शंस होती हैं हमारी वो कांस्टेंट प्रेशर पे ही होती है, मतलब उसमें जो प्रेशर है वो चेंज नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे आप ऐसे भी लिख सकते हो, change in pressure is equal to 0, यहाँ पे change in temperature is equal to 0, ठीक है। जितनी भी हमारी लैब में रिएक्शंस हम करते हैं, केमिकल रिएक्शंस, वो कांस्टेंट प्रेशर पे होती है, ठीक है। अब मैंने आपको एग्जांपल दे दिया कि कैसे हम उसको अचीव कर सकते हैं अगर हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे कोई रिएक्शन कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट है third, isochoric process. Isochoric processes में क्या होता है, हमारा जो वॉल्यूम है वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। मतलब change in volume equal to 0, हमारा वॉल्यूम चेंज नहीं होगा, ठीक है। जैसे वहां पे हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट रह रहा था, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा था, delta T is equal to 0 आ रहा था। ऐसे ही हमारा प्रेशर कांस्टेंट होने का मतलब हमारा जो चेंज है प्रेशर में वो 0 है। ऐसे ही वॉल्यूम जब कांस्टेंट होगा किसी प्रोसेस का, उस प्रोसेस को हम isochoric process बोलेंगे। उसका मतलब है कि चेंज इन वॉल्यूम हमारा 0 हो जाएगा। अब इसको कैसे अटेन कर सकते हो? हमारा चेंज इन वॉल्यूम 0 कब होगा? जब हम जो बाउंड्री है उसको हम बंद कर देंगे, हमारा कोई क्लोज्ड सिस्टम हो, ठीक है, यहाँ से हमारा इसका वॉल्यूम कम ना हो रहा हो, ठीक है। अगर हम सिस्टम को बंद कर देंगे तो उसका वॉल्यूम थोड़ी कम हो सकता है या ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, सेम ही रहेगा। ऐसे ही फोर्थ है हमारा adiabatic process. Adiabatic process क्या होते थे, इसको आप बता सकते हो। देखो एडियाबैटिक बाउंड्री पढ़ी थी ना हमने, एडियाबैटिक बाउंड्री में क्या होता था, हीट एक्सचेंज नहीं होता था हमारे सिस्टम का सराउंडिंग से। एडियाबैटिक प्रोसेसेस भी वही होते हैं जहां पे हीट एक्सचेंज ना हो, ठीक है, नो हीट एक्सचेंज। सिस्टम से सराउंडिंग में हमारा हीट एक्सचेंज जब ना हो रहा हो, उस प्रोसेस को हम एडियाबैटिक प्रोसेस बोलते हैं। यहाँ पे मतलब चेंज इन जो हीट है वो ज़ीरो होगी, जो हीट में चेंज होगा वो ज़ीरो होगा, क्योंकि चेंज तो हो ही नहीं रहा, वो तो है ही कांस्टेंट है, हीट फ्लो हो ही नहीं रही है। जब हीट फ्लो ही नहीं होगी तो ऑब्वियसली उसमें चेंज कैसा होगा, ठीक है। लास्ट है हमारा साइक्लिक प्रोसेस। इसको हम नेक्स्ट देखते हैं साइक्लिक प्रोसेसेस।
नेक्स्ट है हमारा
साइक्लिक प्रोसेसेस कौन से होते हैं? जब हमारा सिस्टम ना ओरिजिनल स्टेट में आ जाए दोबारा, ठीक है, पूरा प्रोसेस हुआ हमारा, हमने सिस्टम की स्टेट चेंज की, ठीक है, बट उसके बाद वो फिर से ओरिजिनल स्टेट में आ जाए, ठीक है, उसको हम साइक्लिक प्रोसेस बोलेंगे। System returns to its original state. ऐसा प्रोसेस किया जिसमें हमने सिस्टम की स्टेट चेंज की और फिर दोबारा वो ओरिजिनल स्टेट में आ जाए, उसको हम साइक्लिक प्रोसेसेस बोलते हैं। साइक्लिक प्रोसेसेस में एक बात याद रखना, पहले आप मुझे क्वेश्चन का आंसर दो। ये मैंने फिर से प्रेशर एंड वॉल्यूम में मैंने ग्राफ बनाया है, यहाँ पे देखो, यहाँ से स्टार्ट हुए थे, प्रेशर इंक्रीज हुआ, फिर वॉल्यूम इंक्रीज हुआ, फिर प्रेशर डिक्रीज हुआ, फिर वॉल्यूम डिक्रीज हुआ। यही है ना हमारा साइक्लिक प्रोसेस। ओरिजिनल स्टेट पे दोबारा आ गए, ठीक है, ये हमारा साइक्लिक प्रोसेस है। साइक्लिक प्रोसेस में जो statevariables होंगे उनकी वैल्यू क्या होगी? अगर हमने चेंज इन वॉल्यूम पता करना हो यहाँ पे तो हम कैसे करेंगे? चेंज इन वॉल्यूम की वैल्यू क्या आएगी, खुद सोच के देखो। चेंज इन वॉल्यूम की वैल्यू या चेंज इन प्रेशर की वैल्यू यहाँ पे क्या आएगी? कैसे देखते थे हम? फाइनल माइनस इनिशियल करते थे, ठीक है। यहाँ पे तो इनिशियल स्टेट भी यही है, फाइनल स्टेट भी यही है, इसका मतलब उसमें कोई चेंज ही नहीं हुआ है, ठीक है। तो जितने भी हमारे statevariables होते हैं, अगर हम साइक्लिक प्रोसेसेस की बात करें, उसमें जितने भी statevariables होते हैं उनका चेंज हमेशा जीरो होता है, ठीक है। साइक्लिक प्रोसेसेस में जो हमारे statevariables का जो चेंज होता है वो हमेशा ज़ीरो होता है। मतलब अगर हमें कोई भी साइक्लिक प्रोसेस दिया है उसमें हमें चेंज इन इंथैल्पी पूछा है तो उसकी वैल्यू ज़ीरो होगी, चेंज इन एंट्रोपी पूछा है उसकी वैल्यू ज़ीरो होगी, चेंज इन इंटरनल एनर्जी पूछा है उसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। मतलब जितने भी हमारे statevariables थे उनकी वैल्यू ज़ीरो होगी। अगर कोई साइक्लिक प्रोसेस है उसमें जितने भी statevariables हैं उनकी वैल्यू इक्वल टू ज़ीरो होगी। ये आपने याद रखना है साइक्लिक प्रोसेसेस का। समझ में आया ना कैसे ज़ीरो होगी, क्योंकि स्टेट वेरिएबल सारे क्या हैं, स्टेट फंक्शन है, वो इनिशियल और फाइनल स्टेट पे ही डिपेंड करते हैं, उनको पाथ से कोई लेना देना नहीं है कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने वर्क डन कितना किया, उससे कोई लेना देना नहीं है, वो हमारे स्टेट फंक्शन है। इनिशियल कंडीशन भी है और फाइनल कंडीशन भी है, तो इसका मतलब उसका जो चेंज है वो हुआ ही नहीं है, चेंज ज़ीरो है, ठीक है। प्रेशर हमारा इंक्रीज हुआ फिर डिक्रीज हुआ, हमारा घूम फिर के वहीं आ गया ना, तो उसमें चेंज तो कुछ हुआ ही नहीं, ठीक है। तो इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर समझ भी आया होगा तब भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखा करो। आज के लिए हम इतना करते हैं। इस लेक्चर के नोट्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ।